नमस्कार दोस्तों रोजाना राश्वी फल दखने के लिए चैनल को शब्सक्राइब कर लें शाथ भी बेल आइकन को प्रिश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राश्वी से जुड़ी सभी जानकारियां शब्से पहले आप तक पहुंश सके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्तम सुखों का अलाबली शुकें तो आई दोस्तों से के शाथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन सितंबर 2021 के आपके राश्वी फल की बारे में शब्से पहले दोस्तों जिनका भी शुमी बर्जडे है या फिर एनिवर्सरी है आप शभी को मरत्रप से धेर शारी शुक कामना है तो आई दोस्तों इसे के शाथ बात करते हैं याश्वी गरहों के सिद्धिकेशियों की क्या क्या योग बनेंगे और इन शभी का श्रापकी राश्यवर्ड क्या होगा किन किन चीजों को लेकर याश्मी आपको साउधन नहोगा और आकिर कौन कौन शीक कारे आपके लिए याश्मी बागी चले होगे याश में आपका लव लाइफ श्वास करियर और धनके सिद्धिकेश रहेंगी शादे दोस्तों वीडियो के मत में आप शभी के लिए बहुत अच्छे बिचार दे गए हैं जिन्हें आप जरू देखिएगा आपको काफी अचलेगा तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों नाम का शुब योग प्राण्म हो जाएंगे वए दोस्तों दिन उन्हें कि बात करें अर्थात अशुब समय कि दोस्तों ध्यान रहे आप यह समय को भी शुब और महत्पुन कारें को फिल्गोला करें दोस्तों यह शुब दरे गाशुबा के दश बचकर बाउन में चलेकर की हुई चीज एक दिन हजार गुना होकर लोडती है दोस्तों अंदे अंदे का अगर नेत्यूत करेगा तो दोनों खाई में ही गिरेगा मुर्क लोगों से कभी बैस नहीं करनी चाहिए वह पहले आपको अपने अस्तर पर ले आएंगे और फिर आपको अपने अनुभव से हर में होते हैं प्रन्तु बोलने के बाद मनुश्य सब्दों के वस्न में हो जाता है जब तक आप अपनी शमस्याओं की वज़ा दूसरे को मानते हैं तब तक आप अपनी शमस्याओं इंग कठनायों को मिटा नहीं सकते पानी की तरह बनो जो अपना रास्ता स्वेंग बनाता पत्थर की तरह नहीं जो दूसरों के रास्ता को भी रोक देता है जिस चीज़ को आपको ज्यादा डर लगता है उसी चीज़ को करो डर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राश्यफल की देनी राश्यफल दोस्नों यश्मे कुछ पुराने मद्वेद्दूर होंगे तथा आपसी संभनों में पुनह मदूरताएंगी आपको बता दें कि यश्मे जमकर मेहनत करने का श्मय होगा और शब्लता भी निस सिद्ध है दोस्तों आपके विन्नमर स्वभाव से आपकी लोग पर डिताता था साक में भी यश्मे ब मनवल दवरा उस पर काबू पाने की कोशिश करने चाहिए इनमें आप यश्मे सक्षम रहेंगे दोस्तों कुश्मे से अध्यात्मी गदिद्यों में भी श्मे को वहतित करें तदा अपनी बनाई हुई नितियों पर भी कार्य करें यह आपके लिए बैतर होंगे और शुप दो बातें आपके पक्ष में हैं उनका अधिक फाइदा उठाने की यह में खुशिश करने और जिन बातों पर आपका नेंत्रन नहीं है यह बातों को अभी अधिक महतों नौ देते वे आपको काम को करते रहना चाहिए अपने भविश में आगे बढ़ते रहना चाहिए इस शंतान की समस्याओं को सुनना और उसका समधान करना उनके आत्मिश्वास को और दिख बढ़ाएगा तो दूदों जरूर यह अश्मी आप उन पर ध्यान दे उनके समस्याओं को समधान करने में उनका मदद करें इसमी दिन की शुरुआत में कुछ कारियों में रुकावट आने से टेंसन रह शकती है परन्तु आपको बदा दें कि धीरे धीरे समस्याओं हो जाएगा या शुबेश शकार्तमक दिख्टिकोन रखना आपके लिए अतियाउश्व होगा तो इन पर ध्यान दें बायों के साथ भी सम्मध मदूर बना कर रखें यह आपके लिए शुम चाहिए और क्या नहीं इस बात का फर्क करना आपके लिए अशान रहेगा आपको बताते कि परिवार के शाथ सम्मंध ठीक बनाने की यह में आपको कोशिश करना चाहिए यह आपके लिए बविश के लिए बैतर होंगे इसके साथ दोस्तों बसों की गलतियों में उन्हें फटकार के बजाए फ्यार से समझाने का अपरेतन करें इससे उनका आप विश्वास बढ़ेगा और शवाव को शरल वह पर मधूर बना कर रहें कटूरता पूर्ण वायवार्श हुए इसके वज़र समाज में आपका जो है छवी इसमे बिगड सकती है या फिर आपकी छव शुला ने बनाए जाए इस पर आपको विश्वार करना चाहिए और ये आपके लिए चिंदा का का ओनेगा आपको बता दें कि अधिक विचार नों करते हुए अपनी किरित Jaguar में आपको ध्यान दने क्यावश्वत्ता होंगी आपको बता दें कि जो समय होंगे आपके क्यों कोशिश करना चाहिए इसलिए दोस्तों इसमें आप मेट्रेशन पर जहरू ध्यान दे यह आपके लिए बैतरों के इसे आपके उर्जा और आत्मिश्वास में आपके बढ़ने एंगे वाले और इसको परहां दोसे इसमें आपको बतादें कि गरह गोचर रहёзकर में आपको कोई बहतरी उप्लावधी भी देने के लिए ततपर है मितरों तधा रिश्तिदारों के शायत अपना भावनेत्मों के लगाव रखें दोस्तों आपको बता दें कि किसी नईदिकी व्यक्ति की शमस्या को हल करने में आपका खाब्स समय वहतित भी होगा और इशा करने से आपको आत्मी खुशी और अनुभती भी होने वाली है आपको बता दें कि कोई शौक पुरुन शमाचार मिलने से मन में उदासी रह शकती है दोस्तों कोई शमय धार्मिक अथवा अध्यात्मे गत्तियों में भी शमय को उतित करें इससे आपको शुकून मिलेगा युवाओं को अपने केरियर शमंदी किसी प्रजक्ट में विफलता मिलने से दोबारा प्रयाश करना पड़ सकता है और इसको प्राण दोस्तों ये शमय आपके लिए समयोंगे दोस्तों आपको बदा दें कि पेसे समय धी अधिक कोई वैवार हुआ है तो दोस्तों उससे जुड़े कागजात को ये शमय समाल कर रखिये फिलाल आप जरूत से अधिक कठोर बन रहे हैं जिसकी वज़े से करीवी समयोंदों में भी दरार आपको नजराएंगी आपको बदा दें कि अपने अंदर बढ़ते हुए गुष्य को कावो में रखने की शमय आपको कोशिक करना चाहिए ये आपके लिए शमय बैतर शाविद होगी हँद दूसरों तुरन त्षे इस पर क्रवाई शुरू कर दें ये जो शमय हुँए आपके लिए लागदाएक शाविद होगा ये निवेश आपके लागदाएक शाविद होगा नोकरी शमय बनी भी कुछ समॏओने आपके लिए सामने आने वाली है दोस्तों आपको बता दें कि शम्मय व्यृत्त किये बहिना तुरूंत इन्हें आशिल कर ले यह आपके लिए यह बैसे को व्यूआ करें इसलिए दोस्तों सान्ति पुन तरीकेश मस्मय को वहितित करें, शावधने को बरते हुय आगे बढ़ें तब ही जाकर आपके शबलता में कोई आँच नहीं आने वाली है आपको बता दें कि किसी भी कारे में पेशा निवेस करते शमें किसी अनुभवी वेक्ति की शला मसवरा जरूर लें ये आपके लिए बहतर होंगे आपके वाईशाय के लिए समयोगे आपको बता दें कि कारे स्थल पर शबी कारे अपनी निगरानी में ही करें या फिर अपनी निगरानी में करवाएं ये आपके लिए बहतर होंगे दोस्तों ये समय इस्टाप आधी पर जो निग्राली रखना आपके लिए अतियाप्शो होगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट से समधित वह शाय में भी ये समय अच्छा मुनापा होने की समावना बन रही है नोकरी में अच्छे कारियों में परगती होगी जो इसमय आप उनमें लापरवाई ना परते किसी परकार की निक्वारी होने की अंसरका बन रही है और इसको प्रांद दोस्ते में आपके केरेक्ष्ट ले समय होगे आपको बता दें कि दोस्तों ये शमय करमचारियों से समदित कोई शमस्याद दूर हो शकती है अगर कोई नया वाइपार या फिर नया काम सुरू करने की कोशिच कर रहे हैं या फिर सुरू करने जा रहे हैं तो अत्यद्विक मेहनत के बाद ही आपके काम बनेगे लेकिन मेहनत करेंगे तो लवलाइब को लिकर बात करें थाता आपके पार्वरिक जौन की तो defence की शब्तुबTN रहेगी किसी अन्यव्यक्ति कारण प्रेम्ट श्ब्बदो में अलगाव है तो दोस्तों श्रुष में आपके लब लाइप के लिए समयोंगे आपको बदा दे कि दोस्तों यह श्मी प्रेम शंबनों में नहीं दिक्कियां तो बढ़ेंगी अब वायतों के लिए भी कोई अच्छा रिस्ता श्मी आने की उमीद भर रही है और श्रुष में आपके लिए समयोंगे आपके हेल्थ की तो दोस्तों यह में बीपी या फिर डाइविटेज लोग अपनी निमित जाज जरू करवाएं लपरवाई करना आपकी परिशानी को बढ़ा सकता है तो दोस्तों यह में बिल्कुल भी लपरवाई ना करें यह आपके श्वास के लिए भैतर शावित देंगे वैसी दिंचरिया रखकर और दिश्मे स्वस्त और उर्जवान महसूस कर सकते हैं तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान दे यह आपके श्वास के लिए भागी शाली रहने वाले हैं आपको बता दें कि दुस्तों अपने विचारों और मानुश्य की जितियों को शका